नमस्कार साथियों, वंदे मातरम। बात करेंगे दोस्तों चिकित्सा विभाग की पांच बड़ी भर्तियों को लेकर nursing officer, pharmacist, lab technician, ANM और सहायक रेडियोग्राफर। पांच बड़ी भर्तियों को लेकर के आप सभी के मन में जो भी सवाल जवाब है उन सभी को इस वीडियो में हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हो, ये देखिए आपका सवाल है, लगातार हमें जो कमेंट्स मिल रहे थे उसी को लेकर के आप देख सकते हो, पहले आवेदन कर चुके, पहले आवेदन कर चुके अब क्या करें। दोस्तों जो पहले आवेदन कर चुके उनको अब क्या करना है, तो उनको बताना चाहेंगे कि जिन्होंने पहले जो भर्तियां निकाली गई थी नवंबर दिसंबर के अंतर्गत, उनमें उन्होंने आवेदन किया था, तो उनको सबको, चाहे लैब टेक्नीशियन वाला हो, चाहे रेडियोग्राफर वाला हो, चाहे फार्मासिस्ट वाला हो, चाहे anm हो, चाहे nursing_officer हो, सबको जो है आवेदन दोबारा से करने होंगे। ठीक है, आपका ये जवाब नहीं होना चाहिए। बार बार आप इन सभी भर्तियों को लेकर के सवाल जवाब करते हो, जैसे ही विज्ञप्ति आती है तो आपको पता होगा दोस्तों, जिन्होंने आवेदन कर दिया है उन सभी को अब दोबारा से आवेदन करना होगा। आपका ये जवाब क्लियर हो चुका है। अगला क्वेश्चन है आपका कि सर पहले अनुभव प्रमाण पत्र बना चुके, अब क्या करें। जिन्होंने पहले अनुभव प्रमाण पत्र बना लिया है अब उनको दोबारा से नए फॉर्मेट में जो है अनुभव प्रमाण पत्र बनाना है, यानी कि सबको, चाहे सी एच हो, चाहे सी एच हो, चाहे एक सौ आठ हो या यू टी बी हो, उन सभी को जो है अब दोबारा से जो है अनुभव प्रमाण पत्र बनाना होगा नए फॉर्मेट में। जिन्होंने पहले बना लिया है उनको भी, जिन्होंने नहीं बनाया है उनको भी। ठीक है दोस्तों, आपका ये जवाब क्लियर हो चुका है। जैसे आप मान के चलिए किसी का अट्ठारह माह का बना हुआ है, उनका छः महीना और हो गया है, तो अब वो छः महीने का बना सकते हैं या चार महीने का और बना सकते हैं, जिससे आप ही को फ़ायदा होने वाला है दोस्तों। और इसी के अलावा अगला क्वेश्चन है, आवेदन फीस दोबारा लगेगी या नहीं लगेगी। तो बताना चाहेंगे कि आवेदन फीस है अब दोबारा से आपकी बिल्कुल भी नहीं लगेगी। किसी भी ई मित्र पर न जा कर के आपने जहां पहले आवेदन पर फॉर्म भरवाया था उसी मित्र पर जा कर के उनको बोल देना, तो वो दोबारा से आपका जो है फॉर्म भर देंगे और बिना फीस लगे आपका फॉर्म भर जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र दोबारा बनेगा या नहीं। तो बताना चाहेंगे जाति प्रमाण पत्र आपका जो है अगर तीन साल से ज़्यादा पुराना है, ओबीसी, एमबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों का अगर तीन साल से ज़्यादा पुराना है तो आपको जो है बनाना अति आवश्यक है।
वैसे दोस्तों एक साल की वैलिडिटी रहती है इनकी, मगर दोस्तों अभी जो आप फॉर्म भर रहे हो तो उनमें आपके पास जो है तीन माह पुराना, तीन साल पुराना भी चल जाएगा, लेकिन वेरिफिकेशन के समय केवल और केवल एक साल पुराना ही आपका जो है जाति प्रमाण पत्र जो है चल पाएगा। ठीक है, एस सी एस टी वालों का किसी भी साल का हो, कितना भी पुराना हो, वो चल जाएगा। वो आवेदन फॉर्म जो है अभी भर सकते हैं, उनके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, आपका ये सवाल जवाब क्लियर हो गया है। अगला है सी एच ए बोनस को लेकर के सी एच ए जो साथी है लगातार सवाल जवाब करते हैं कि सर हमारे पास ये है यूटीपी का भी है तो दोनों का मिलाकर हमारे को 25 बोनस अंक मिल जाएंगे क्या? तो उनको बताना चाहेंगे ऐसा नहीं होगा, केवल आप केवल आपको जो है एक ही लाभ मिल पाएगा, चाहे आप दोनों अनुभव बनवा सकते हो, मगर लाभ आपको जो है एक ही मिल पाएगा, चाहे दस का लो चाहे पंद्रह का लो। ठीक है दोस्तों, आपके जो मन में सवाल है वो हम धीरे धीरे क्लियर कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, अनुभव प्रमाण पत्र किस डेट का बनवाना है? तो जो अनुभव प्रमाण पत्र जो है आपका, जैसे nursing_officer की जो है पाँच तारीख से फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं, तो आपको केवल चार तारीख तक यानी एक दिन पहले तक का ही आपका अनुभव प्रमाण पत्र बनेगा। anm की अगर हम बात करें तो anm का जो है अट्ठारह तारीख तक ही आपका जो है अनुभव प्रमाण पत्र बनेगा। ठीक है दोस्तों, आपके जो भी सवाल जवाब है हम धीरे धीरे क्लियर कर रहे हैं। सी एच ए को बोनस, अब बात आ गई सी एच ए को बोनस मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो जो आपके मन में सवाल है सी एच ए को लेकर के, तो जो दोस्तों बताना चाहेंगे, अनुभव प्रमाण पत्र जो है दो साल से जो कम है उनको जो है बनवाना है। जैसे सी एच ए को बोनस की अगर बात करें तो दो साल से कम वालों को पंद्रह अंक दे रहे हैं इसमें। अब ऐसा ना हो कि आप बोले कि सर हमने एक माह किया है, दो माह किया है। देखो अनुभव सबको बनवाना है, और बात है बोनस की तो दोस्तों वो विभाग का कार्य है, विभाग आपको किस आधार पर देगा, मगर आप जो है अनुभव प्रमाण पत्र अवश्य बनवा करके लगा सकते हो। अपना जो कार्य है आप स्वयं करें, अनुभव प्रमाण पत्र बनवा ले और लगा दे। अब आगे विभाग करेगा कि आपको किस आधार पे बोनस देगा या नहीं देगा। अभी तक इतनी ही गाइडलाइंस है कि पंद्रह बोनस अंक दिए जाएंगे दो साल से कम वालों को। ठीक है दोस्तों, इसी के अलावा अगला आपका सवाल रहने वाला है, पहले आवेदन कर चुके उसमें गलती हुई है तो उसको हम किस प्रकार से सुधार सकते हैं, गलती को किस प्रकार से आपको सुधारना है। तो आपने जो है पहले जो है mobile number, Aadhaar card, Gmail ID दी है, उसी आईडी से खुलवाए, जिससे कि आपकी फीस दोबारा ना लगे और उसमें कोई भी गलती हो तो वो आप सुधार करके दोबारा से उस फॉर्म को सही तरीके से भर सकते हो। ठीक है दोस्तों, आपके और इसी के अलावा संशोधन के लिए भी आपको समय अलग से दिया जाएगा।
अगला क्वेश्चन है मोबाइल नंबर, आधार कार्ड और मेल आईडी में जो है आपकी जो है जीमेल आईडी है, तो वो दोस्तों आप जो पहले आवेदन भरे थे वही लगाए, जिससे कि आपको जो है काफ़ी बेनिफिट मिलेगा, आपकी फ़ीस भी नहीं लगेगी। अगर आप नया मेल आईडी, नया वो आधा वो जो है मोबाइल नंबर से भरवाएंगे तो आपकी अलग से फ़ीस लगेगी। इससे बढ़िया है कि आप पहले वाली ही सारी चीज़ें जमा करवाएं और उसी के आधार पर फॉर्म भरवाएं, जिससे के लिए आपको भी काफ़ी कुछ बेनिफिट मिल जाएगा, आपकी फ़ीस भी दोबारा से नहीं लगेगी। ठीक है, तो उसी के अलावा फिर भी अगर आपकी कोई समस्या है या कोई भी सवाल है, आप लगातार सवाल जवाब करते रहते हैं, तो मैं आपको बताना चाहूँगा आपके जो सवाल जवाब है हमने काफ़ी कमेंट्सों के जवाब इस वीडियो में क्लियर कर दिए हैं। फिर भी अगर आपकी कोई समस्या रह जाती है तो आप हमें नीचे कमेंट्स कर सकते हैं, हम आपके कमेंट्स का रिप्लाई ज़रूर करेंगे। कट ऑफ के वीडियो हमने बना दिए हैं, anm हो चाहे nursing_officer हो तो उनके वीडियो हमने बना दिए हैं। और इसी के अलावा लैब टेक्नीशियन और सहायक रेडियोग्राफर की जैसे ही विज्ञप्ति आएगी तो हम आपके लिए वीडियो लेके आएंगे। आज के लिए इतना ही था। और इसके अलावा दोस्तों आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों, और मिलते हैं एक और महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। आपके सारे सवाल हमने इस वीडियो में क्लियर कर दिए हैं। और दोस्तों बताना चाहेंगे कि आप जो है वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें, जिससे कि आपको जो है पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। तो दोस्तों फिर भी अगर आपकी कोई समस्या है तो नीचे कमेंट्स कर सकते हो, गलत कमेंट्स बिल्कुल भी ना करें, अन्यथा हाइड कर दिए जाएंगे। आगे हमेशा के लिए आप कमेंट्स करने लायक नहीं रहोगे। आपकी जो भी समस्या है तो वो नीचे आप कमेंट्स करें, हम आपके कमेंट्स का रिप्लाई ज़रूर करेंगे। ठीक है दोस्तों, और इसके अलावा दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लगातार nursing से संबंधित हर एक छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी जानकारी आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, आज के लिए इतना ही था। और दोस्तों लगातार अपडेट आ रहे हैं nursing भर्तियों को लेकर के, और लगातार हम आपकी जो भी समस्या है उनको हल करने की कोशिश करते हैं लगातार दोस्तों। और मोबाइल नंबर वही दे जिसके ऊपर दोस्तों मोबाइल नंबर आपके जो है चालू रहे, आधार कार्ड भी वही दे, एड्रेस वगैरह सब चीज़ें क्लियर कर दे। और किसी का जो है विवाह हो गया अभी तो अब वो विवाह प्रमाण पत्र लगा सकते हैं, अगर नहीं बना है तो वो अनमेरिड ही रख सकते हैं। आज के लिए इतना ही था, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।